तो कैंटो से लेकर गलार तक हर एक रीजन में तीन स्टार्टर पोकिमॉन का सेट होता है जैसे की कैंटो में थे चार्मेंडर, बल्बसोर और स्कॉटल और जोटो में थे टोटो डायल, सिंडक्विल और शिकोरीटा जिन में से कोई एक पोकिमॉन, पोकिमॉन ट्रेनर्स अपने जर्णी के स्टार्टिंग में चूज कर सकते हैं पर कुछ ऐसे trainers भी exist करते हैं जिनका starter Pokemon इन में से कोई भी नहीं था या फिर उनका first Pokemon कोई और Pokemon था ना कि starter था तो हाँ topic काफी जादा unique है वीडियो का end तक जरूर देखना साथ में चैनल को subscribe करके bell notification को all पे set कर देना और वीडियो को like करना मत भूलना अब वीडियो को start करते हैं let's get started वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैंने इसका part 1 बना के रखा है अगर आपको कोई trainer missing लग रहा तो वीडियो को check out कर लेना link description में मिल जाएगी वाकनर की childhood story हमें anime में दिखाई गए थी जहाँ पे वो आते जाटे trainers को challenge किया करता था और एक बार वाकनर को flint मिला जिसको वो challenge करता है बट वो वाकनर से battle हार गया और आगे जाके वाकनर दुबारा से flint को challenge करता है बट इस बार वाकनर जीतता है जिससे दोनों के बीच में rivalry create हो जाती है आगे जाके flint के light 4 member बन जाता है और वाकनर सीनों का gym leader बन जाता है पर इसी childhood story में ये भी reveal किया गया था कि वाकनर का सबसे पहला Pokemon था Pikachu जो कि वाकनर के gym leader बनने से पहले ही रायचू में evolve हो गया था और ये भी आश के Pikachu के तरह पोकी बाहर रहता है और अपने childhood में वाकनर ने flint के साथ दोनों battle में अपने Pikachu को ही use किया था फर्स्ट टाइम वो फ्लिंट के चिमचार से हार जाता है पर सेकंड टाइम वो जीच जाता है और ये काफी strong भी था इसने काफी सारे trainers के Pokemon को defeat किया है जैसे कि मौ, थीम, वी, वाइल या फिर हाउंडूम childhood में वाकनर पिकाचू को almost हरिक battle में use किया करता था पर अब वो रायचू को काफी कम use करता है अब इसके पीछे का reason ये हो सकता है कि पिकाचू उसका first Pokemon था और उस टाइम उसके पास कोई और strong Pokemon नहीं होगा पर फिर भी ये confirm है कि वाकनर का first और starter Pokemon पिकाचू था आश के तरह वाकनर के रायचू को काफी सारे attacks भी आते हैं जैसे कि iron tail, thunder bolt, wall tackle और thunder नमबर 2, Chloe Chloe गलारीजन की एक female character है जो कि कभी-कभी आश और गो के साथ travel भी करती है तो आप इसको एक traveling companion भी मान सकते हो Chloe के पास दोई Pokemon है जिन में सबसे पहली है ईवी और सेकेंड है उसका starter Pokemon Yamper Yamper Chloe के डैड यानि की professor series को उनके एक friend ने gift के तरह दिया था शुरू में Chloe को Yamper पसंद नहीं था और वो चाती थे कि Yamper यहाँ से चले जाए और यह सुनकर Yamper वहाँ से चले जाता है और Chloe उसको ढूड़ने जाती है तभी Chloe पे काफी सारे Venonet अटैक कर देते हैं तभी वहाँ पे Yamper आके सारे Venonet को भगा देता है जिससे आर Chloe Yamper को पसंद करने लगती है और Yamper पूरे family में सबसे जादा Chloe को ही पसंद करता है हाला कि अभी तक Chloe ने Pokeball का यूज़ करके Yamper को catch नहीं किया है पर फिर भी Chloe और Yamper में काफी अच्छी बॉल्डनिंग है इवेन Yamper Chloe के अलावा किसी और के हाथ से खाना नहीं खाता तो हाँ Chloe का सबसे पहला याफिल स्टार्टर पोकीमॉन Yamper है और Yamper को सीफ और सीफ और सीफ एक ही अटैक आता है जो की है स्पार्क मिस्टी की चैलूट स्टोरी हमें अनमे में दिखाई गई है पर उसमें ये कनफर्म नहीं किया गया है कि मिस्टी का फर्स या फिर स्टार्टर पोकीमॉन कौन था पर अगर आप मिस्टी के टीम को ध्यान से देखोगे तो आपको ये पता चलेगा कि उसके पास कैंटो से लेकर गलार तक का कोई भी स्टार्टर नहीं है तो definitely Misty को अपने journey के starting में कोई भी starter नहीं मिला था और जिस Pokemon के सबसे ज़्यादा chance है Misty के first Pokemon या फिर starter होने के तो वो है Star U Star U उनकुछ Pokemon में से एक है जो कि Misty के पास Ash के साथ travel करने से पहले था दोनों की bonding काफी ज़्यादा अच्छी है और भले Misty के पास इसका evolve from star me है बट फिर भी वो Star U को यूज़ करना जादा prefer करती है In fact, किसी भी battle में Misty की सबसे पहली choice Star U होता है तो हाँ ये confirm नहीं है कि Misty का first या फिर starter Pokemon कौन था बट ये confirm है कि Misty को कोई और starter मिला था No.4, Korina Korina एक Kalos की fighting type gym leader है Korina के पास Kanto से लेकर गलार तक का कोई भी starter नहीं है उसके पास सिफ और सिफ तीन Pokemon है जो कि है मचोक, मियान शाओ और लुकारियो जिन में Korina का सबसे पहला और starter Pokemon था लुकारियो जो कि Korina को रियोलू के form में मिला था Korina और लुकारियो चैलूट से साथ है और इन दोनों में इतनी जाद अच्छी bonding है कि Korina लुकारियो को अपना soulmate मानती है Korina का लुकारियो काफी fast और strong है और वो mega evolve भी हो सकता है हाला कि पहले Korina का लुकारियो mega evolve होने के बाद out of control हो जाता था पर मेबल ने लुकारियो को mega evolution कंट्रोल करना सिखा दिया जिसके बाद वो काफी जादा strong हो गया लुकारियो ने काफी सारे strong Pokemon को defeat किया है जैसे कि Ash का Pikachu, Hawlucha और Fletchinder और recently Pokemon journeys में उसने Ash के Gengar को भी defeat किया था बटागे जाके वो Dragonite से हार जाता है और इसके attacks की बात करी जाए तो वो है Bone Rush, Power Up Punch, Metal Sound, Aura Spear और Sword Dance नमबर 5 पे आती है Cynthia Cynthia Sinnoh की Champion है जिसका सबसे पहला और Main Pokemon है Garchomp जो की Mega Evolve भी हो सकता है और ये काफी जादा strong है अगर ये वीडियो में कुछ दिन पहले बनाता तो definitely यहाँ पे Cynthia का Garchomp नहीं होता क्योंकि हमें कभी भी anime में Cynthia या फिर Garchomp की childhood story नहीं देखने को मिली पर recently Cynthia के childhood का एक official poster रिलीस किया गया है जहाँ पे उसके पास एक Gible है और हाँ ये Cynthia का Garchomp है जो कि Cynthia को Gible के form में मिला था and वो fully evolve हो चुका है Garchomp में और हाँ जो चीज इस बात को और भी confirm कर देती है कि Garchomp Cynthia का starter था वो ये है कि Cynthia के पास कोई भी starter नहीं है anime में तो हाँ हम ये मान सकते हैं कि Cynthia का starter Garchomp था क्योंकि जादतर starters के साथ ये trainers की अच्छी bonding होती है Cynthia और Garchomp ने मिलकर काफी सारे trainers को defeat किया है जैसे कि युनोवा की चैंपियन आईरिस युनोवा की इलाइट फोर कैटलीन सिनो के तीन इलाइट फोर फ्लिंट, लूशन और एरन और लास्ट में आता है पॉल जिसको Cynthia ने काफी easily defeat कर दिया था और Cynthia के Garchomp को काफी सारे strong attacks आते हैं जैसे कि आउट रेज, सैंस्ट्रॉम, स्केल, स्केल, स्टोनेज, ड्रैको मीटियोर, फ्लेम थ्रॉर, ड्रैगन क्लॉप, ब्रिक ब्रेक, ड्रैगन रस, डिक और गिगा इंपक्ट फार्नली नंबर सिक्स पे आती है डायन था Master A tournament से पहले डायन था कि सिफ़र सिफ एकी Pokemon Reveal थी जो कि थी Guardi War पर Lance के साथ Battle में डायन था ने Pamukaboo और Aroros का यूस किया था और काफी सारे Mangab में भी डायन था के पास Guardi War के अलावा कोई और Pokemon नहीं है और Guardi War डायन था की Ace Pokemon भी है जो कि Mega Evolve हो सकती है Mega Guardi War में और ये काफी जादा Strong है और Anime में डायन था के पास कोई और Starter भी नहीं है Anime में ये Confirm किया गया है कि डायन था को Guardi War Rolls के Form में मिली थी अपने Childhood में जिसके आप लोग यहाँ पर Image भी देख सकते हो तो हाँ तो वो है Shadow Ball, Moon Blast, Reflect और Psychic Well guys यही था आज के इस वीडियो में अगर आपको वीडियो पसंद आईए तो लाइक करना मत भूलना साथ में चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ओल पे सेट कर देना तो हाँ दुबादा मिलेंगे एक और ऐसी ओसम वीडियो के साथ Until then, peace out